Movie की स्टार्टिंग में हमें रंगबे की टीम के कुछ ग्रुप मेंबर को दिखाया जाता है। वे सभी एक ट्रिप पर जाने की सोचते हैं। दरअसल उस साल उन्हें प्लेन की टिकट सस्ती मिल रही थी, इसलिए वे सभी ट्रिप पर जाने का फैसला करते हैं। अगली सुबह वे सभी अपने साथियों के साथ प्लेन में बैठ जाते हैं। ये लोग इस ट्रिप को लेकर बहुत खुश थे, लेकिन जब इनका प्लेन आसमान में उड़ रहा होता है तो उन्हें कुछ झटके लगने लगते हैं। इनका कैप्टन इन्हें बताता है कि इन पहाड़ियों में एक माउंटेन रेंज है जो अपने ऊपर से उड़ने वाली हर चीज़ को अपनी तरफ खींचता है, जिससे प्लेन में झटके लगते हैं। थोड़ी देर बाद इन्हें बहुत ज़ोरों से झटके लगने लगते हैं। ये लोग अपने प्लेन की पावर बढ़ाकर यहाँ से निकलना चाहते थे, लेकिन तभी इनके प्लेन के आगे एक पहाड़ आ जाता है, जिससे इनका प्लेन क्रैश हो जाता है। प्लेन के दो हिस्से हो जाते हैं। कुछ लोग प्लेन के पिछले हिस्से में होते हैं जो प्लेन के क्रैश होते ही मारे जाते हैं, और कुछ लोग प्लेन के अगले हिस्से में होते हैं जो बच जाते हैं, लेकिन उनमें से कुछ बहुत जख्मी हो जाते हैं। ये लोग ऐसी जगह पर फंस जाते हैं जहाँ दूर दूर तक बर्फ़ और बर्फ़ के पहाड़ होते हैं। यहाँ पर रात को टेम्परेचर -30 डिग्री तक पहुँच गया था। ये लोग सब सिमट कर बैठे हुए थे और जख्मी लोग चिल्ला रहे थे। किसी तरह से ये लोग रात काट लेते हैं, लेकिन ठंड की वजह से ज़्यादा जख्मी लोग मारे गए थे। ये लोग उनकी लाशों को एक तरफ रख देते हैं और सभी सीटों को बाहर निकाल लेते हैं ताकि प्लेन में ज़्यादा जगह बन सके। फिर ये लोग खाने को आपस में थोड़ा थोड़ा बांट लेते हैं, क्योंकि इन्हें ये लंबे समय तक बचाना होगा। तभी ये लोग देखते हैं कि इनके ऊपर से प्लेन गुजर रहा है। ये लोग उसको आवाज़ मारते हैं, लेकिन उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। रात को ये लोग लगेज से प्लेन को पूरा कवर कर देते हैं ताकि हवा अंदर ना आ सके। ये लोग किसी तरह से दूसरा दिन भी गुजार लेते हैं। अगली सुबह इनके एक साथी नंदू को होश आता है। ये प्लेन के क्रैश होने पर जख्मी हो गया था और अब 3 दिन बाद इसे होश आया है। इस प्लेन में नंदू की माँ और बहन भी सफ़र कर रही थी। नंदू अपनी बहन के बारे में पूछता है। ये लोग उसे बताते हैं कि वह भी जख्मी है। नंदू अपनी बहन के पास जाकर उसे गले लगा लेता है। फिर वो अपनी माँ के बारे में पूछता है। उसके साथी उसे बताते हैं कि तुम्हारी माँ मर चुकी है। ये लोग बर्फ़ में बड़ा सा प्लस का निशान बना देते हैं जिससे प्लेन का ध्यान खींचा जा सके। तभी एक और प्लेन इनके ऊपर से गुजरता है। ये लोग उसका ध्यान अपनी तरफ करते हैं। इन्हें लगता है कि प्लेन के पायलट ने इन्हें देख लिया है। ये लोग बहुत खुश होते हैं, लेकिन सच तो यह है कि इन्हें किसी ने देखा ही नहीं, जिससे ये लोग काफ़ी उदास हो जाते हैं। अब ये लोग जख्मी लोगों के लिए प्लेन के अंदर एक जगह बनाते हैं और उन पर उन्हें लेटा देते हैं। अब इनका एक साथी जिसका नाम नूमा होता है, वो कहता है कि हमें प्लेन के दूसरे हिस्से से प्लेन की बैटरी लानी होगी जिससे हम रेडियो का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी उस बैटरी को लाने के लिए जाते हैं। उस बैटरी को लाने के लिए 3 लोग जाते हैं।
लेकिन बर्फीले पहाड़ों पर चलते चलते इन्हें काफ़ी वक्त हो जाता है, इसलिए रात होने से पहले ये वापस चले जाते हैं। अब इन्हें यहाँ पूरे 6 दिन हो जाते हैं और अब इनके पास खाना भी ख़त्म हो चुका है। ये लोग भूख से मर रहे होते हैं, चिल्ला रहे होते हैं और कुछ लोग बॉडीज खाने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। इसी बीच नंदू की बहन अपनी आखिरी सांस लेती है। नंदू अपनी माँ के साथ अपनी बहन को भी खो देता है। नंदू अपनी बहन को वहीं बर्फ़ में दबा देता है। रात को सभी लोग भूख से चिल्ला रहे होते हैं। कुछ लोग डिसाइड करते हैं कि हमें बॉडीज़ को खाना होगा। उनमें से कुछ लोग बॉडीज़ काट के खाने के लिए चले जाते हैं और कुछ लोग अभी भी बॉडीज़ खाने से झिझक रहे थे, लेकिन भूख के आगे किसकी चली है। धीरे धीरे एक एक करके सभी बॉडीज़ खाने के लिए चले जाते हैं, पर कुछ लोग अभी भी नहीं जाते। अगली सुबह ये रेडियो पर सुनते हैं कि इनकी सरकार ने इन्हें ढूंढना बंद कर दिया है। ये सुनकर सभी लोग बहुत टूट जाते हैं और अपना आपा खो देते हैं, क्योंकि इनकी उम्मीद अब टूट गई थी। अब बचे हुए कुछ लोगों को भी बॉडीज़ खानी पड़ती है। अब ये लोग दोबारा प्लेन के हिस्से को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। रास्ते में इन्हें कुछ प्लेन के टुकड़े भी मिलते हैं और साथ ही अपने साथियों की लाशें भी मिलती हैं। ये लोग अपना सफ़र जारी रखते हैं। तभी रास्ते में बर्फ़ का तूफान आ जाता है और ये रास्ता भटक जाते हैं और किसी तरह एक दूसरे से लिपट कर रात गुजारते हैं। अगली सुबह ये अपने आप को बर्फ़ में जमा हुआ पाते हैं। ये लोग बैटरीज को लिए बिना वापस चल देते हैं, क्योंकि उस हादसे में इनके एक दोस्त की आंखें चली जाती हैं। अभी नहीं यहाँ पूरे 17 दिन हो चुके हैं और जब ये लोग अपने प्लेन के अंदर साथ बैठे अपना समय बिता रहे होते हैं, तभी इन्हें कुछ आवाज़ें आती हैं। इससे पहले ये कुछ समझते, बर्फ़ आकर इन सबको दबा देती है। ये सभी लोग बर्फ़ के अंदर दब जाते हैं। फिर धीरे धीरे एक एक करके सभी लोगों को बाहर निकाला जाता है। कुछ लोग तो बर्फ़ में ही दबकर मर जाते हैं, लेकिन कुछ लोग बच जाते हैं। जब ये लोग बाहर देखते हैं तो बाहर बर्फ़ का तूफान आया होता है, जिससे पहाड़ों से बर्फ़ खिसकने लगती है। ये लोग प्लेन की समेत बर्फ़ के नीचे दब जाते हैं। अब इन्हें बर्फ़ में दबे दबे 18 दिन हो चुके हैं और इन्हें फिर से भूख लगने लगी है। अब तक ये उन भाइयों की बॉडीज़ खा रहे थे जिनसे ये अनजान थे, लेकिन अब इन्हें अपने साथियों की बॉडीज़ खानी होगी। तभी इनका एक साथी नुमा वहाँ से निकलने की कोशिश करता है, जिससे उसके पैर में चोट लग जाती है, लेकिन वो हार नहीं मानता। वो बर्फ़ को हटा हटा कर आसमान देख लेता है। फिर सभी लोग बर्फ़ के अंदर से बाहर निकल जाते हैं। बाहर निकलकर वो बहुत खुश होते हैं। ये लोग बर्फ़ को हटाकर अपने प्लेन को बाहर निकाल लेते हैं और अभी नहीं यहाँ पड़े पड़े पूरे 34 दिन हो चुके हैं और धीरे धीरे इनके बच्चे कुछ साथी भी मरने लगते हैं। इन्हें जल्दी ही कुछ करना होगा। ये लोग डिसाइड करते हैं कि हमें प्लेन की बैटरी को लेकर आना ही होगा। ये उन बैटरी को लाने के लिए निकल पड़ते हैं। ये रास्ते में नुमा के पैर में चोट लगने की वजह से उसके पैर में इन्फेक्शन फैल जाता है, जिससे नुमा आगे नहीं जा सकता, इसलिए वो वापस चला जाता है। पर बाकी के साथी बैटरी लाने के लिए चले जाते हैं।
वो कई दिनों तक प्लेन के हिस्से को ढूंढने के बाद उन्हें वो हिस्सा मिल जाता है जहाँ पर उन्हें कुछ खाने को भी मिलता है। वे लोग बैटरी से रेडियो को ठीक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जिससे इनकी उम्मीद टूट जाती है। लेकिन उन्हें वहाँ से बहुत सारा वाटरप्रूफ कपड़ा मिलता है। वे उस कपड़े को अपने साथ लेकर वापस चल पड़ते हैं और वापस पहुंचकर वो उस कपड़े से स्लीपिंग बैग बनाते हैं। और अब नोमा की भी हालत बहुत ख़राब हो चुकी थी। अगली सुबह नोमा भी मारा जाता है। अब ये लोग मदद लाने के लिए आगे बढ़ते हैं। मदद लाने के लिए 3 लोग जाते हैं, बाकी के यहीं रुकते हैं। ये कई दिनों और कई रातों तक चलने के बाद ये लोग एक ऐसी जगह पर पहुंच जाते हैं। ये लोग डिसाइड करते हैं कि वे इन पहाड़ों को पार करेंगे। फिर ये दोबारा से अपना सफ़र शुरू कर देते हैं, लेकिन इनका एक साथी वापस चल देता है ताकि इनका खाना ज़्यादा दिनों तक चले। फिर ये कई दिनों तक चलने के बाद एक नदी के पास पहुंच जाते हैं, जहाँ पर इनकी मुलाकात एक सोल्जर से होती है। ये उस सोल्जर से अपनी मदद करने के लिए कहते हैं। अब सभी को पता चल जाता है कि जो प्लेन क्रैश हो गया था उसके पैसेंजर अभी भी जिंदा हैं। अब इन लोगों को यहाँ पूरे 71 दिन हो चुके हैं। ये लोग रेडियो पर सुनते हैं कि इनके दोस्त मदद के लिए पहुँच चुके हैं। ये सभी तैयार होकर उनका इंतज़ार करते हैं। फिर नंदू उनका साथी हेलीकॉप्टर को लेकर वहाँ पहुँच जाता है जहाँ वे लोग होते हैं। ये लोग हेलीकॉप्टर को देखकर बहुत खुश होते हैं। अब इन लोगों को हेलीकॉप्टर में बिठाकर ले जाया जाता है। अब ये लोग अपनी अपनी फैमिली से मिलते हैं, क्योंकि ये 16 लोग ही ज़िंदा बच पाते हैं। अब इन लोगों को हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहाँ पर इन्हें देखने के लिए काफ़ी लोग जमा हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये कहानी यहीं ख़त्म हो जाती है। ये मूवी एक सच्ची घटना पर आधारित है, जो हमें बताती है कि हमें किसी भी परिस्थिति में हार नहीं माननी चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए हमें कोशिश करते रहना चाहिए। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी।